ओम शांति। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस की सभी भाई बहनों को बहुत बहुत बधाई हो। आज बाबा हम सभी को दो चीजों पर विशेष ध्यान दिला रहे हैं। साकार में थे बाबा तो कई लोग ऐसा कह देते थे कि शिव बाबा तो ठीक है पर हम ब्रह्मा को नहीं मानते। तो बाबा कह रहे हैं देखो मैं इसके तन में बैठकर तुम आत्माओं से बातें कर रहा हूँ। मैं सत्य हूँ, चैतन्य हूँ, ज्ञान का सागर हूँ। मुझे ज्ञान देना है तो परम धाम में बैठ के थोड़ा ही ज्ञान दूंगा। ज्ञान कोई प्रेरणा से थोड़ा ही दिया जाता है। मैं इस ब्रह्मा के तन में आता हूँ, ये आत्मा भी भ्रकुटी में बैठी है और मैं भी इसके पास आकर बैठ जाता हूँ। मैं तुम्हें सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देता हूँ। अगर कोई कह दे कि हम तो ब्रह्मा को ही नहीं मानते, तो ब्रह्मा के बिना शिव बाबा कैसे ज्ञान देगा? ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं। बाबा कहते हैं संशय बुद्धि होते रहते हैं, अपने को गिरावट में लाते रहते हैं। भला सोचो, तुम सब मुझे जन्म जन्म पुकारते आए, हे लिबरेटर आओ, पतित पावन आओ, तो क्या मैं ऊपर बैठ के ही लिबरेट करूंगा? मैं तुम्हारे सम्मुख आऊं, तुम्हें ज्ञान दूं, तब तो तुम्हें लिबरेट करूंगा, यानी छुड़ाऊंगा, मुक्त करूंगा। तुम मुक्ति मांगते आए तो घर में बैठ के तो ये सब काम नहीं किया जाता। इसलिए सब बच्चे अच्छी तरह निश्चय बुद्धि कर रहे हैं। ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा, जिन्हें बाप दादा कहते हैं, दोनों का पार्ट इकट्ठा है। दोनों ही सृष्टि को बदलने का दिव्य कार्य कर रहे हैं। लेकिन ऐसे बच्चे जो संशय बुद्धि होते हैं फिर माया में गिर जाते हैं। कई महारथी बच्चे भी माया के वश हो जाते हैं। माया भी बहुत बलवान हो गई है ना, एकदम प्रकाश से अंधकार में ले आती है, भगवान का हाथ छुड़ा देती है। तो तुम्हें ऐसा संशय बुद्धि नहीं होना चाहिए। विकारों से गिरते हैं माना पांचवी मंजिल से गिर जाते हैं, फिर उठना बहुत मुश्किल होता है। कई सोचते हैं हम पवित्र बने न बने, बाबा का ज्ञान दूसरों को देते रहें, दूसरे तो पवित्र बन जाएंगे। बाबा कहता है खुद पवित्र नहीं, दूसरों को क्या पवित्र बनाएंगे। लेकिन कहीं-कहीं ऐसा भी होता है कि ज्ञान सुनने वाले उनसे ज़्यादा पवित्र बन जाते हैं और बहुत आगे निकल जाते हैं। सबके लिए बाबा कह रहे हैं कि ज्ञान देने वाली बहनें भी पीछे रह जाती हैं, जिनको ज्ञान दे रहे वो आगे निकल जाते हैं। ये अपने व्यक्तिगत पुरुषार्थ पर है। तो फिर बाबा एक दूसरी चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं कि जब लोग बहुत दुखी होते हैं, ये दुख धाम है ना, दुखों की दुनिया है, तो दुखी होकर अपने को मारने का प्रयास करते हैं, सुसाइड जिसे कहते हैं। तो बहुत ऊंची मंजिल के मकानों से नीचे गिर जाते हैं ताकि तुरंत मर जाएं, बचे नहीं, बचेंगे तो बहुत कष्ट पाएंगे हॉस्पिटल में। कोई अपने को आग लगा लेते हैं, फिर कोई उन्हें बचाते हैं, कितने तड़फते हैं आग से आधे जलकर। बाबा कहते हैं ये दुखों से छूटने का मार्ग नहीं है, इससे तो तुम्हारा पाप और ही बढ़ जाएगा। जीव घात महापाप कहा जाता है, इसलिए ये महापाप कोई ना करे, क्योंकि एक तो पहले ही दुख थे, फिर ये अकाले मृत्यु आपे ही कर ली, तो डबल क्या सौ गुना पाप हो जाता है, आत्मा भटक जाती है, बहुत दुख बढ़ जाते हैं। फिर दुनिया में लोग शांति शांति मांगते रहते हैं, तो शांति तो तब हो जब शांति का सागर आए, शांति तो तब हो जब वो आकर एक धर्म की स्थापना करे, और वो धर्म है आदि सनातन देवी देवता धर्म। उस एक धर्म की बाबा स्थापना करा देते हैं जो बहुत सुख देने वाला है, उसको सुखधाम कहते हैं। बाकी सभी धर्मों का विनाश हो जाता है, तो शांति हो जाती है। बॉम्ब्स बन गए हैं, महाभारत लड़ाई सामने खड़ी है, पर इस महाभारत लड़ाई से तुम्हारी कर्मातीत अवस्था का बहुत गहरा संबंध है। लड़ाई शुरू होगी, तुम कर्मातीत होंगे, लड़ाई फाइनल हो जाएगी, फिर ये युग बदल जाएगा, तुम सुखधाम में चले जाओगे। लड़ाई के लिए, महाविनाश के लिए बहुत चीजें तैयार कर ली हैं। बाबा कह रहे बच्चे होलसेल मौतें होंगी, सब खत्म हो जाएगा, थोड़े से मनुष्य जाकर बचेंगे। अब है अरबों की जनसंख्या, तब रह जाएंगे कुछ लाख, फिर नया युग प्रारंभ होगा। तो तुम संगम युग पर खड़े हो, इधर सुखधाम है, इधर दुखधाम है।
मैं आया हूं इस बीच के समय पर तुम्हें लिबरेट करने, तुम्हें सत्य राह दिखाने। तो ब्रह्मा की भी बहुत वैल्यू है। और फिर हम जानते हैं सबसे श्रेष्ठ योगी, सबसे श्रेष्ठ पुरुषार्थ करके वो फरिश्ते बने, उनको इग्नोर करना बहुत बड़ा ज्ञान होगा। तो बाबा कह रहे हैं मैं संगम युग पर आया हूँ, अब तुम मेरे सम्मुख बैठे हो, तुम मेरे से सुन रहे हो, तुम्हें बहुत नशा होना चाहिए। हम परम आत्मा के सम्मुख बैठे हैं। अगर मैं ब्रह्मा तन में ना हूं तो तुम मेरे सम्मुख कैसे बैठोगे? इनकी आंखों से ही तो मैं तुम्हें देखता हूँ। ऐसे नहीं मैं ऊपर बैठा जानी जाननहार हूँ, मैं इसके तन में आता हूँ और किसी के बारे में सब कुछ जान सकता हूँ। तो जानी जाननहार का अर्थ ये नहीं मैं सबके अंदर बैठा हूँ, लेकिन मैं हर एक की अवस्था को देखकर, उनके चेहरों को देखकर उनके बारे में सब कुछ जान लेता हूँ। तो तुम बच्चों को बहुत निश्चय बुद्धि रहना चाहिए और याद में रहकर कर्मातीत अवस्था की ओर चलना चाहिए। वरदान है, सेवाओं में मेहनत भी बहुत करते हैं, मानताएं भी हैं, लेकिन उसके साथ सभी को प्रत्यक्ष अनुभव कराने वाले सफलता मूर्त सेवाधारी, शक्तिशाली सेवाधारी बनो। तो ज्ञान भी हम देते हैं, लेकिन जो हमारे पास है उसको अपने स्वरूप का अनुभव हो जाए, हमारी स्थिति रूहानियत से भरपूर होगी, तब किसी को शांति का, किसी को शक्ति का हम अनुभव करा सकेंगे। तो ऐसी रूहानियत की स्थिति में स्थित होकर ज्ञान दो तो सभी लोग ज्ञान सूर्य की शक्तियों का चमत्कार देख सकेंगे। स्लोगन है बाप की यानी शिव बाबा की और सब आत्माओं की दुआएं लेने वाले, इस विमान में बैठकर उड़ने वाले ही श्रेष्ठ योगी हैं। तो हमें ऐसे कर्म करने हैं जो भगवान भी हमें दुआएं दे और हमारे आसपास के सभी लोग भी हमें दुआएं दें। तो आज हम अभ्यास करेंगे, मैं मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ और ज्ञान सूर्य आंखों के सम्मुख है, सामने से उनकी किरणें मुझ पर पड़ रही हैं। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.